CHI की फ्रेम जोमेटरी दुसरे लेक्ट्रो बाइस की तरह ही है There is no change has made with this new लेक्ट्रो CHI बढ़ हाँ कमपनी ने दो निव कलर ओप्शन्स इंटर्डूस किया है सच अज पर्ल ब्लैक और रेट और इस CHI की फ्रेम साइज है 18.5 इंचेज और इसे क्रफ्ट किया गया है 6061 अलुमिनियम अलॉय से और इसलिए ये बाइक काफी हलका भी है Around 19 kg और इस बाइक की आईडियल पेलोड है 100 kg As far as motor is concerned तो CHI में भी आपको same 36 volt 250 watt की BLDC rear hub motor देखने को मिलेगा और इससे आपको maximum torque मिलेगा 40 na बहीं पे रही बात इसकी speed की तो दूसरे लेक्ट्रोबाइक की तरह इसे भी आप 25 km per hour की speed पे चला पाएंगे बैटरी की बात करें तो जैसे की मैंने आपको last वीडियो में बताया था कि कंपनी ने निव मॉडल्स के साथ बैटरी केपासिटी थोड़ा increase किया है तो C8i के साथ भी आपको Panasonic की 6.36H lithium-ion concealed battery pack देखने को मिलेगा और ये एक highly efficient बैटरी है और इसकी life cycle से करें तीन साल की इसके अलावा C8i के साथ भी आपको magnetic charging port देखने को मिलेगा जो की securely tight रहता है और ये dust को अंदर जाने से रोकता है well for the charging तो charging के लिए बाइक के साथ आपको 2A की standard charger मिलेगा जिसकी मदद से आप इस बैटरी को करीब 4 घंटे में fully charge कर पाएंगे and then per charge on throttle mode इस बाइक को आप करीब 20-25 km राइड कर पाएंगे जबकि on padlec mode इसके साथ आपको करीब 30-35 km की riding range मिलेगा C8i में आपको 12 magnets pass sensor के साथ 3 levels of assistance मिलेगा इसके अलावा बात करें अगर इसकी riding mode की तो throttle and padlec mode के अलावा इस C8i को आप या तो manual mode में चला पाएंगे like a normal cycle या फिर इसे आप walk mode में tune कर पाएंगे at 6 km per hour speed और क्योंकि ये बाइक comparatively हलका है तो इसे में चलाएंगे